अगर बालक geometry के प्रॉब्लम को सॉल्व करने में तुम्हें मजा आता है तो ये काफ़ी बेहतरीन क्वेश्चन है। ध्यान से देखोगे, NTSE 2017 में पूछा गया था। क्वेश्चन में ये गिवन था बालक कि यहाँ जो फिगर में तुम्हें ए बी सी डी दिख रहा है, ए बी सी डी ये एक स्क्वायर है और ए ओ बी जो दिख रहा है ये एक इक्विलेटरल ट्रायंगल है और तुमसे एक्स का वैल्यू बालक पूछ दिया गया था। एक बार क्वेश्चन को जरूर ट्राई करोगे और फिर सॉल्यूशन देखोगे, मजा आएगा, देखोगे मजा आने वाला है। यहाँ पर हम क्या बोल रहे हैं बालक कि ओ ए बी जो है, ये वाला चीज, ये जो है ओ ए बी एक इक्विलेटरल ट्रायंगल है। इसका मतलब ये 60 डिग्री हो जाएगा, इसमें कोई डाउट नहीं है बालक, है ना, इसमें तो कोई डाउट नहीं होगा कि ये जो है ये 60 डिग्री हो जाएगा। इक्विलेटरल ट्रायंगल का सारा एंगल और सारा साइड इक्वल होता है, यानी 60 60 डिग्री होता है सारा और साइड सारा इक्वल है। अब नोटिस करने वाला बात ये है, नोटिस करने वाला बात कि ये भी तो 60 होगा ना, और स्क्वायर के चलते ये पूरा 90 था। देखो स्क्वायर के चलते ये पूरा 90 था, तो ये बालक 30 होना पड़ेगा इसको, तब तो 60 और 30 मिलकर के 90 होगा, है ना। और हमें निकालना बालक एक से यहाँ तक पहुंचना है, कैसे पहुंचेंगे देखा जाए। हम ये बोल रहे थे कि देखो ये वाला जो साइड है, नोटिस करो इस बात को, ये वाला जो साइड है ये इक्विलेटरल ट्रायंगल का भी साइड है और एक स्क्वायर का भी साइड है। मतलब यहाँ पर ए बी जो है ना ए डी के इक्वल है और ए बी जो है वो ओ ए के इक्वल है। ध्यान से देखो, ए बी जो है ये ओ ए के क्यों इक्वल है, क्योंकि इक्विलेटरल ट्रायंगल का सारा साइड इक्वल होता है। और ए बी जो है ए डी के क्यों इक्वल है, क्योंकि स्क्वायर का सारा साइड इक्वल है। इसका मतलब इनडायरेक्टली ये और ये भी इक्वल आ गया। कैसे आ गया देख लिया जाए जल्दी से इसको, ध्यान से सुनो, ध्यान से सुनो बालक। ओ ए जो है ये ए बी के बराबर है, बता सकते हो ना, इक्विलेटरल ट्रायंगल का सारा साइड इक्वल होता है। उसी तरीके से देखो, उसी तरीके से ए बी जो है ये बालक ए डी के भी बराबर है, ए बी जो है ए डी के भी बराबर है, क्योंकि स्क्वायर का सारा साइड जो है वो इक्वल होता है। तो देखो ए बी के बराबर ये भी और ए बी के बराबर ये भी, तो ये दोनों जो है आपस में तो इक्वल होगा ही, इसीलिए ओ ए जो है ना बालक ये ए डी के बराबर हो जाएगा, ओ ए जो है ये ए डी के बराबर हो जाएगा। इसी तरीके से ध्यान से सुनो, इसी तरीके से ये जो ओ बी है, ओ बी जो है बालक ये इक्विलेटरल ट्रायंगल का साइड है और स्क्वायर के साइड के ये बराबर भी है, ओ बी जो है ए बी के बराबर है, तो ये ओ बी जो है ना इसके भी बराबर हो जाएगा। इसी तरीके से ये और ये साइड भी बराबर हो जाएगा। हम ये बोल रहे थे कि अगर हम इसको वाई लेट कर रहे हैं तो ये भी वाई हो जाएगा, क्योंकि ये दोनों साइड इक्वल है, ये दोनों साइड, तो इसके अपोजिट वाला एंगल दोनों इक्वल होगा। उसी तरीके से अगर हम इसको टी एंगल माने तो ये वाला भी एंगल बालक टी हो जाएगा, कोई दिक्कत? इसको हम टी माने तो ये टी हो जाएगा क्योंकि ये दोनों साइड इक्वल है। यहाँ तक तो बात क्लियर हुआ होगा। यहाँ देखो ये वाला एंगल 60 डिग्री है तो इसको 30 होना पड़ जाएगा, इसको 30 क्यों होना पड़ेगा समझ रहे हो ना, क्योंकि ये कंप्लीटली 90 था, तो ये 60 क्यों, क्योंकि इक्विलेटरल ट्रायंगल का एंगल था, और इसको 30 क्यों, क्योंकि कंप्लीट को 90 होना था। यहाँ तक बात क्लियर है। और ये दोनों बालक एंगल इक्वल है, तो एक इक्वेशन के थ्रू जब तुम निकालोगे t plus T plus thirty is equal to one eighty degree. ध्यान से देखो, t plus T plus thirty is equal to one eighty degree because angles of triangle है ना, तीनों एंगल का सम किसी ट्रायंगल का बालक 180 डिग्री होता है। यहां से इस इक्वेशन को सॉल्व करोगे तो बुआ टू टी आ जाएगा plus thirty is equal to one eighty, इस थर्टी को उधर भेजोगे तो two T is equal to one eighty minus thirty, यानी कि टू टी का वैल्यू बालक देखो ये कितना आया 150, और यहाँ से टी का जो वैल्यू निकालोगे तुम तो ये टू इस साइड जा करके बालक 75 बन जाएगा, यानी कि ये एंगल 75, ये भी एंगल 75। इसी तरीके से देखो यहाँ भी तो 30 है, ये दोनों को बालक 75 बनना पड़ जाएगा, 75 इन दोनों को बनना पड़ जाएगा, इसको भी और इसको भी, क्योंकि y plus y plus thirty is equal to one eighty, so ये 35 आ जाएगा। अब देखो एक आराम से निकल गया, निकल गया ना। एक पॉइंट के अराउंड देखो, एक पॉइंट के अराउंड, एक पॉइंट के अराउंड बालक इतना सारा एंगल बन रहा है, बन रहा है ना, एक पॉइंट के अराउंड बालक ध्यान से देखो, एक पॉइंट के अराउंड इतना सारा एंगल बन रहा है, तो ये 75 प्लस 60 और प्लस 75 प्लस एक्स का वैल्यू बालक 360 डिग्री हो जाएगा। एक पॉइंट के अराउंड जितना भी एंगल बनता है सबका सम कितना होता है 360 डिग्री। तो यहाँ पर 75, 60 और 75 तीनों को मिला करके और एक एक्स को मिला दिया जाए तो इसका सम 360 होगा। तो ये एक बालक इक्वेशन मिल गया सिंगल वेरिएबल में, सॉल्व करना बहुत ही ईजी है। देखो बालक ये, ये 150 आ गया और plus sixty plus sixty plus X is equal to three sixty degree. तो यहाँ से इन दोनों को ऐड कर दिया जाए तो 210 आ गया, और इस 210 को उस साइड ले चला जाए तो x इज इक्वल टू बालक 360 है ना माइनस टू हंड्रेड एंड टेन। इसको सॉल्व किया जाएगा तो बालक 150 is the right answer. Zero का जीरो, यहाँ 5 और 3 में से 2 गया बालक 1, यानी कि 150 इस क्वेश्चन का बालक राइट आंसर है। इस टाइप का और भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखने के लिए बालक इस चैनल पर एक प्लेलिस्ट बना हुआ है जिसका नाम है geometry बूस्टर, उसे जा करके तुम विजिट कर सकते हो। इस टाइप का बहुत ही बेहतरीन बेहतरीन क्वेश्चन उसमें अपलोडेड है जो तुम्हारा ntse का pyq है। मिलते हैं बालक हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। बाय।